नमस्कार मैं प्रध्यपक डॉक्टर अनुप दल्वी अध्यक्ष हिंदी विभाग आर्बेन्वी क्वाली स्रीरामपूर। आज हम यस्वाई बिये की ओम प्रकाश वालमिकी के द्वरा लिखीत सलाम इस कहनी का अध्यन करेंगे। ओम प्रकाश वालमिकी हिंदी दलित साहते के सशक्त हस्ताक्षर है। उनका जल्मा 20 जून 1990 इस्वी में उत्तर प्रदेश के मुझभफूर नगर के नगर में बरला नामक गाव में हुआ। उन्होंने बच्पन से ही सामाजीक एवं कठिनायों का सामना किया था। संगर्शरत स्तितियों का सामना करने के करन उनका साहित्य अनुभूती की अभिवेक्ती ही है। उन्होंने अनेक भोगी हुई सामाजीक यातनाय एवं मानसीक कष्ट उनके कहनी के द्वारा उद्रूत हुए है। उन्होंने महराष्ट्र में बाबा साहिब अम्बेड करके साहित्य का अध्यान किया। वे देहरादून में स्तीत और्डेनस फैक्टेरी में सेवारत है। उनके कारियों के करन विभिन्न प्रकार के पुरसकारों यह उपाधियों से उन्हें सम्मानित किया गया। उन्हें जो उलेकनी पुरसकार प्राप्त हुए हैं। उनमें डॉक्टर बाबा साहिब अंबेड कर रश्ट्रिय पुरसकार, परिवेश संब्मान, कथाकरम संब्मान, साहित्य भूशन पुरसकार, आधी पुरसकारों से उन्हें सम्मानित किया जा चुका है। प्रस्तूत सलाम कहानी में समाद में प्रचलीट च्वा छुत की भावणा को उद्रूत किया गया है। उनके द्वारा अर्थात सवर्न समाज के द्वारा शुद्र समाज पर होने वाले अन्याएं और अत्याचारों को उनकी मुख वेदना को वानी देने का प्रयास इस कहानी के मद्यम से हुआ है समाज में विश्यम तो दिखाया दिती है वर्न वेवस्ता दिखाया दिती है अताह वर्न वेवस्ता के करण छूत अचूत की भाणा समाज में आ गए थी अर्थात समाज सलाम यह जो कहानी है यहाँ कहानी समाजिक जो भेदभाव है जो समाज में लोगों में जाती के नाम पर धर्म के नाम पर प्रांत के नाम पर भाशा के नाम पर लोगों का बटवारा किया जाता है उनमें भेदभाव किया जाता है उसी भेदभाव को यहाँ कह कहने का नायक है हरिश लाहा परिंपरपरा से आई हुई सलाम यहां एक प्रता है उसाjang का प्रती एक विद्रह का स्वर उनका इस काहने में दिखा देता अर्थात शादी का माहौल है। वहां उनके परिवार के साथ या उनके साथ प्रस्तुत होता है। उनकी बारात एक स्कूल में ठहर गई है। वहां गाओ के जो प्रधाना थे उस गाओ के प्रधाने स्कूल खुलने का वचन उने दिया था। परन्तु आयन वक्त पर हेड मास्टर कही रिष्टेदारी के लिये कही गये थे या कही जाने के करण वह स्कुल का इंतजाम नहीं हो सका। स्कुल में जो हैंड पम था वह भी बिगड गया था। अतहब पानी पीने की वेवस्ता नहीं हो पाती परन्तु मुश्किल से दो मिट्टी के गड़े पीने के पानी की उन्हें मिलते हैं और बड़ी मुश्किल के साथ वह बारात वह समना करती हैं। हरिश ने अपने दुलेपन का बहार उन्होंने उतार दिया और दिवार से पीटर टिका कर वह आराम करने लगता है। साथ ही वो अपना मित्र कमल को भी आराम करने की सलाहा देता है, वो अपने मित्र को कह देता कि थोड़ी देर तक कमल सिधी कर लो, ठक गये होंगे, तुम्हें यहां बहुत अटपटा लग गया होगा, कमल ने आज तक गाव नहीं देखा था, वो पहली बार गाव में आया था और इसलिए गाव की समश्या, गाव की मुशिबते, गाव की विपदाय, गाव के भेदभाव, वो पहली बार महसूस करता है, लोग कितनी देखा जीवन जीते हैं, ग्राम जीवन में उसका अनुभव उन्होंने पहली बार हो गया, इसलिए लोगों का देखा जीवन हो, उ जुर्ग भी है वहां भुजुर्ग कमल को उनकी जाती के बारे में जानना चाहता है तो हरिश नाराज हो जाता है अपनी मित्र की जाती पूछी जाती है और इसलिए नाराज के स्वर में उस भुजुर्ग को वह कह देता है ताउ क्या इतना काफी नहीं है कि यहां मेरा दोस् जात को बिदाए दिश्राइब साथ इनलुपनिश्यांति जाती ब्राहमंण होने की बात उस बुजुर्ग को बता देता है। गाव लोगों में या मोम के लोगों लोगों की जाती पाती के संद्रब में वह लो जानने के चन्दर में एक रूची होती है कारण जाती पाती की कटरता ग्राम-जीवन में करती है। जाती है और सुभा सुभा उसे गर्म चाय पिने के लिए देती है उनके हाथ में थमा देती है अता सुभा उठने के बाद चाय नहीं मिली तो उसका सीर भारी हो जाता है ऐसी आवस्ता में कमल चाय के बारे में पूछताज करता है तो वहाँ भुजूर्ग उन्हें बता देता चाय के बारे में उन्हें कह देता है बाबुजी गाउं में एक दुकान है आप सुभा देख लेना शायद वहाँ चाय मिल जायेगी और परिनाम तह कमन सुभा उठ गया और चाय की तलाश करते करते एक चाय की दुकान पर वहाँ पहुंच जाता है दुकान वहाँ चाय की दुकान चवुतरे पर थी वहाँ एक बुड़ा आदमी बैटा था उनके कपड़े चिगट कपड़ों में बैटा है वहाँ बेड़ी पी रहा था बेड़ी की कड़वी धुआ रही है आदमी अत्यन तो दुरुबल था कमन नहीं उस बुढ़े आदमी क उचाय के बारे में पूछा कि यहाँ चाय मिलेगी तो इससे वस्ता में वह बुड़ा आदमी कह देता है कि जी हाँ यहाँ चाय मिलेगी और वहाँ चाय के इंतजार में वहाँ बैट गया और उसी समय कमल को अपनी मा की याद आती है कि जो मा सुबह सुबह चाय गर्म गर्म उनके हाँ में थामा दीती है मा चाय नास्ते बनाते समय कोई न कोई जो स्लोक है वह दोहराती रहती है कमन उस बुड़े आदमी से पूछता है कितनी देर लगेगी चाय बनाने में प्रतिक्रिया सुरूप वह बुड़ा आदमी कह देता है बस आभी हो जाएगी बट्टी स चाय हो सके और उसी समय वह जो बुड़ा आदमी है वह चाय बनाने में जूट गया परन्तु चाय बनाते बनाते वह कमल के साथ बातचीत करने लगा वह कमल को कहने लगा नए दिक रहे हो बाबुजी कहां से आये हो प्रतिक्रिया सुरूप कमल उन्हें कह देता है मैं देहर दुन से कल यहां एक बारत आगई है देहरा दुन का नाम सुनकर वह चोक गया बारत के बारे में पूछा तो कमल भी सहज में कह देता है हाँ मैं भी उसी बारत में आया हूं परन्तु उसी बारत में आने की बात जब उन्होंने सुनी तो उसी समय वह बुड़ा आदमी चोक ऑजाता है और उन्ने समझ में आता है कि जो बाराद गाव में आई है देहरादुन से वह चुड़े चमार के गर में आई है एक अचुत के गर में आई है हो सकता है यह कमल यह भी अचुत होगा और इसल inad चाय बनाने के लिए इनकार कर देता है बुड़ा आदमी जग्या सवसुने कर देता है वह बारा तो चुड़े के गर में आई है तो कमल कर देता है तो फिर क्या हुआ उनके गर में आई तो क्या हो सकता है कमल अत्यन तो विनमरता के साथ कर देता है भाई साथ क्या हो गया आप चाय नहीं बना रहे हैं क्या मैं पैसे नहीं दूंगा ऐसी बात कहते ही वह बुड़ा आदमी तन कर खड़ा होता है और क्रोथ के साथ कहा देता है पैसे सहर में जाकर दिखाना दो पैसे जेब में हो गए तो सारी दुनिया को सिर पर लेकर ठायो यह शोहर नहीं है गाव है यहाँ चुड़े चमारों को मेरी दुकान पर चाय नहीं मिलेगी कही और जाकर पियो मतलब भेद भाव परक दुर्ष्टी उस बुड़े आदमी में दिखाए दिती है और उनके विवार से कमल बहुत परिशान हो जाता है जो पहले चाय बनाने के लिए तयार हुआ था केवल चुड़े के गर में बाराताई है वह दलित होगा अच्छूत होगा यहाँ समझ कर वह बुड़ा आदमी उसे चाय देने के लिए इनकार करता है कमल को चाय वाला अस्व्य वन्मानुस दिखाय देता है कमल ने कमल फिर उनकी जात पुछता है कि चचा जी आपकी जात क्या है तो उनकी जात पुछने के बाद वह और आधिक प्रुदित हो जाता है वह उन्हें कह देता कि मेरी जात से तुम्हें क्या लेना देना इब ये चमार भी जाग पुछने लगे कलजूग आ गया है कलजूग इस तरह से वह ग्रामीन भाशा में उनके साथ बोलने लगा वह अपनी जाती बताने से इंकार कर देता है और इसलिए कमल अपनी जाती का परिछे देते हैं उन्हें कह देता है मेरा नाम है कमल उपाध्धाय उपाध्धाय याने ब्राह्मन परन्तु ब्राह्मन के रुप में परिछे देने के बाद भी वह बुढ़ा आदमी उस पर विश्वास नहीं रखता उन्हें लगता है कि यह अगर चुड़े चमारों की बारात में आया है अचुतों की बारात में आया है तो यह भी शायद अचुती होगा और इसलिए वह इनकार कर देता है वह उसे चाय नहीं देता उल्टे संदेह के नजरों से उनकी और देखता है वह उनकी बात पर विश्वास करने के लिए तैयार नहीं होता उन दोनों की जब बाचिल चल रही थी तो उसी समय गाव का रामपाल नामक पहलवान वह आता है गाव में उनका दबदबा था रोब था वह चाय वाला सभी सभी रुत्तांत रामपाल को बता देता है सभी रुत्तांत सुनकर वह कमल को डाटने लगता है गालिया देने लगता है और गाव में जिस लड़की के घर में शादी थी उस लड़की के बारे में वह कर देता है आरे लउंडिया को गाव में ब्याहा देता तो महारे जैसों का कुछ भला हो जाता हैं साथ ऐसा कहने के बाद उनके साथ जो अन्य लोग थे वह भी खिल खिला कर हसने लगते हैं उपहास के हसी आसने लगते हैं अन्य लोग भी उसे साथ देते हैं कमल डर जाता है कारण उन्होंने दलीत ही उकों को गाउ में पिट पिट कर मारने की अनेक कहानिया हरिस के दॉर्णा सुनी थी परन्तु Amash पहली बार उसकी द estudak एक विशमता वह मुहसुस कर रहा था। पहली बार हरिस की बाद पर उसे विश्वास हो गया था या वह विश्वास वह धुरूर्ण हो गया था कि गाव में वर्न के नाम पर छूत अच्छूत की भावना के नाम पर दलितों को पीट कर मार दिया जाता है यह उन्हों पहले जब आती थी गाव में आता था विशिश रुस्य ग्रामीन जीवन में आता था आती थी देवोभो कहकर उनकी सेवा के जाती थी सतकार किया जाता था और इसलिए वो प्रतिस्वाल करते हुए पांडे को कह देता है क्या यही है गाव का आती थी सतकार आप लोग अपने ही गाव के लड़की के बारे में ऐसे बाते कर रहे हो क्या वह इस गाव की बेटी नहीं है ऐसा कहने के बाद वह रामपाल और कुरदित हो गया वह उसे गालिया बखने लगा गालिया बखने के साथ साथ मारने के लिए धंकाने लगा अतहक कमल अपने जनवासे से निकल जाता चाय वाले दुकान पर उनका समवात सुनकर बाते सुनकर उनका विवात सुनकर बाहरी भीड खड़ी हो गए थी और यह सभी भीड कमल की ओर संदह के नजर से देखती है और उसे चुड़ा चुड़ा कर उसे चुड़ाने लगती है और वह अपनी जान बचा कर जनवासे में चला जाता है अर्थाथ स्कूल के बरामदे में जहां उनकी बारात ठरी हुई थे वहाँ चला जाता है कमल उन्ट लोगों से बचकर जब जनवासे में पहुंचा तो वहाँ अत्यन तो छूप हो जाता है वहाँ कुछ बोलता नहीं हरेश उनसे जानना चाहता है कि क्या हुआ परंतु घटित प्रसंगों का कोई बयान वह उनके सामने प्रूद्रूत नहीं करता और उसी समय पंद्रा वर्ष पूर्व घटित एक घटना का उसे स्मरन हो जाता है कमल हरिश को लेकर अपने घर गया था वहाँ जाने के बाद जब उसकी माता को पता हो गया कि वहाँ और उन्होंने कह दिया था कहा कहा से इन कुझड़ों को पकड़ कर तो घर ले आता है खबरदार आगे से किसी हराम को दुबारा यहा लाए तो मा हरिश को धेर सारी गालिया दी और उन्होंने अपने घर से उन्होंने भगा दिया मा की दुदकार से कमल आहत हो जाता है दु उसे कहती थी, बेटा, बामन से दोस्ति रास नहीं आएगी, इन लोगों के साथ दोस्ति नहीं की जाती, हरिश के जाने के बाद, मा ने सारा घर गंगा जल से पवित्र कर दिया, स्वच्छ कर दिया, सारे घर में गंगा जल उन्होंने छड़क दिया गया, और पवित्रता की भावना महसुस की गई, बच्चे का बाल मानस निरिविकार होता है, बच्चे किसी भैद भाव को नहीं जानते, किसी द्वैश भावना को नहीं जानते, लेकिन बड़े लोगों के द्वारा, ये भैद भाव या द्वैश भावना का जहर, उनके बाल मानस पर संस्कारित कि कर जाता है कमKapal की मां उसे कहती है हरिश के बारे में कहती है बेटा इनके संसकार गलत होते हैं यहाँ छोटे लोग होते हैं इनके साथ बेटने से बुरे विचारमनमें पैदा होते है पर अनुभौव उनसे विपरित था कम्नी इसी तरह का आनुभावब हरिश्च के द्वारा प्राप्त नहीं किया था प्रतिक्रिया सोरुप वो आपनी मा से प्रतिप्रश्न करता है मा को पूछता है मा तुम कभी उनके घर गई हो उनसे जाकर कभी मिली हो फिर कैसे जानते हो कि उनके संसकार गलत है यह बुरे लोग है तुम कैसे जानती हो यह सुनकर मा चौक जाती है कारण अपने पूत्र का सवाल का कोई जबाब मा के पास नहीं था मा निरुत्तर हो गई वह कुछ बोल नहीं पाई अतह मा ने हर कर आपने बेटे के साथ समझोता कर लिया और इसलिए कमल हरिश को लेकर अब अपने घर खाना खाने के लेकर जाता है परन्तु फिर भी हरिश के बरतन कमल के घर में अलग रखे जाते हैं वह बात कमल को बिल्कुल अच्छी लगती नहीं वह मानता है यह मेरे मित्र के साथ विश्वास गाती हैं वह भेदभाव की दृष्टी या द्वैश भावना उसे अच्छी लगती नहीं वह उसका विरोध करता है शादी के घर में मेहमाडों की चहल पल थी कजबे से नान और मिट बनाने के लिए कारिगर बुलाये गए थे भोजन की महक पुरे वातावरन में फैल गए थी बड़े बुड़े बच्चे अवरते काफी इकटा हो गए थे सभी में उस्साह का वात अत्यांत प्रसन्न था हरिश के सशूर जुम्बन और रुषी के इसमें सरकारी करमचारी थी उनकी लड़की गाओ की अईसी लड़की पहले ऐसी लड़की थी कि जिनोंने हैस्कुल की परिक्षा पास की थी उसके पहले एक भी लड़की नहीं पड़ी थी गाओ द्यात के नियम, काइदे, कानून या लग होते हैं और उसी के हिसाब से हरीश को सलाम के लिए जाना था कहनी का नाम है सलाम अर्थात गाव के जो अच्छूत लोग है वहाँ बड़े लोगों के घर में अर्था सवर्न के गर में सलाम करने के लिए जाते हैं और सलाम करने के लिए गाव के रंगड जो परिवार है उस परिवार के दरवाजे पर उने जाना था यहाँ गाव का रिवाज था कि जो रिवाज जो रुडिया परंपरा से चलिया रही थे परंतु हरिश के पीता जी ने रंगड के घर में या रंगड के दर्वाज़ों पर सलाम के लिए जाने के लिए स्पष्ट रूप में इंकार कर दिया इंकार करते वे उन्होंने कर दिया कि हमारे लड़के को हम रंगडों के परिवार में सलाम के लिए नहीं भेजेंगे रंगड परिवार से कई बार सलाम के लिए गुलावा आ गया था लोग समझाने की कोशिश कर रहे थे जल में रहकर मगर मच से बर नहीं किया जाता मगर मच के साथ बैर नहीं किया जाता जल में रहकर अर्थाथ उसी गाव में रहना है उन लोगों के साथ रहना है और उन लोगों के साथ रहकर उनसे विरोध नहीं किया जा सकता कारण यह लोग जीने नहीं देंगे उसी तरह की भावणा जनसामन्यों की थी इसी लिए जब यह लोग सलाम के लिए जाते थे उन्हें बरतन दिये जाते हैं कपड़े दिये जाते हैं गाव में कोई दामाद हो नई कोई दुलन हो सलाम के लिए जाने का रिवाच अत्यंत कुराना था जो उस गाव में परचली था हरेश सलाम जैसी जो प्रता है परंपरा है उसके प्रती विद्रोह करना चाहता है वो कहता है मुझे नहीं चाहिए ऐसे कपड़े और नहीं चाहिए ऐसे बरतन मैं रांगडों के दर्वाजे पर सलाम करने के लिए नहीं जाऊंगा आप चाहे जो समझे मैं इस रिवास को आत्म विश्वास तोड़ने की स्याजी समनता हूँ और इसलिए मैं उनके घर पर नहीं जाऊंगा सलाम की ये जो रश में है वो बंद होने चाहिए और ये खबर पुरे गाव में फैल गई दोपर हो गई वहां रंगडों के परिवा अन्रागड का जो पहलवान है कमल वे चाए के दुकान पर कमल को धंकाते हुए चला गया था उनका सारा रुटतांत उन्हें गाव में पैला दिया था वहां अपनी बात तक सलाम के लिए क्यों नहीं आया जुमन उनके पहर पकड़ लेता है और उसे कर देता है चोधरी जो सजा दोगे वह मैं भुगत लुगा परंतू बेटी की बिदाई हो जाने दो जमाई पडा लिका है गाउ देहत की रित ना जाने है गाउ की रिवाच पद्धती वह जानता नहीं है रांगण कहता है कि तुन्हें गाउ की नाक कटवा दी जो लवंडिया को दस्वी पास कर दी लड़कियों को स्रीयों को पढ़ने का दिकार नहीं था परंतु गाउ की लड़की ने पहली बार दस्वी की परिक्षा पास कर दी इसलिए रांगण कहता है कि तुन्हे गाव की नाक कटवा दी, क्या जरूरत थी लड़की को पढ़ाने की, तू गाव की हवा बिगड रहा है, अर्थत गाव का जो वातावरन है, उस वातावरन को तुम दूशित कर रहे हो, और साथ ही सलाम के लिए आने का फैसला भी, वो उसे बता देता है, फैसला सुना कर वो चला गया, कमल गाव परिवार के सभी यह द्रूश देखता है, यह भेदभाव देखता है, जातिगत विशमता को वो महसूस करता है, हरीश अपने विचारों पर आड़े गरह कर, सलाम के लिए जाने के लिए इनकार करता है, अर्थत इस कहानी में, सलाम जैसी जो कूप रत है, उसको प्रथा के प्रती एक विद्रोह की भावना इस नायक में दिखाया दिती है, संक्षिप में कहा जा सकता है, गराम जीवन में विभिन भेद भाव, जाति पति, विशमता का सामना निम्न वरगिये लोगों को करना पड़ता है, छुआ छुद की भावना के साथ ही, हिंदू मुसलिम धर्मों की विशमता भी गाव परिवार में दिखाया दिती है, उन लोगों में भी जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, प्रांत के नाम पर, संपरदाय के नाम पर, उनमें जहर बोने का काम इन लोगों के द्वारा के आ जाता है, अतहा सामाजिक विशमता ते इस गाव परिवार में दिखा दिती है, कहानी कार ने ग्रामिन जीवन का यथार्टचित्रन अक्ट्यन्त सम्धनाओं के साथ उदरूत करने का प्रयास इस magari में किया है, अतह यह जो गई है इस कहानी में छूत-अछूत की भावना उदरूत की गई है, सोवर्न समाज के द्वारा शूद्र समाज पर होने वाले आत्याचारों का चितरन किया गया है सामाजिक भेद भाहों का चितरन किया गया है ग्रामिन जीवन की जाती पाति की कटरता उद्रूद करने का प्रयाश किया गया है सलाम जैसी रुडी परंपरा की प्रती विद्रोह की भावना चित्रित की गई है दुसरा तत्व पात्र तथा चरित्र चित्रन की रुप में इस कहानी के नायक है हरिश जो परंपरा से चली आ रही परंपराओं की प्रती विद्रोह करता है उनका मित्र कमल है, हरिश के ससूर जुमन, कमल की मा, चाय बनाने वाला वह बुड़ा आदमी, रामपाल, बन्लूरागड या ग्राम के सभी लोग पातर तथा चरीतर की रूप में आप लोगों को इस कहाने में दिखाया देते हैं कथव कथन की रूप में बेदभाव परग दृष्टी का एक प्रकार का जो परदा फाशे वह इस कहाने में दिखाया देता है जैसे क्या है गाव कमल चाय वाले दुकान दार को उन्होंने पूचा था, क्या यही है गाव का आतिती सतकार आप लोग अपने ही गाव के लड़की के बारे में इससे बाते कर रहे हैं क्या वह इस गाव की बेटी नहीं है अर्थात गाव के भेदभाव परग जो दृष्टी है उसका परदा फाश करने का प्रयास उन्होंने इस कहाने के मध्यम से किया है इस कहाने का चवथा तत्व देश काल वातारण के संदर्भ में हम लोगण इस कहाने में देखा ग्रामिन जीवन के भेद बावों का चितरन इस कहाने में हुआ है सामाजिक विशमता का चितरन इस कहाने में दिखाया देता है द्वेश बावना के संस्कार किस तरह से संस्कारित किये जाते है उसका अधियान हम लोगने इस कहानी में किया निम्न लोगों के साथ किये जाने वाले अन्या और आत्याचारों को चित्रन इस कहानी में हुआ है भाषा शेली की रुप में बुलचल की भाषा है, पत्रान उकुल भाषा है, प्रसंगन उकुल भाषा का चितरन हुआ है, वेंग्यात्मक्षेली का प्रतिपादन इस कहाने में हुआ है, तथा समादात्मक्षेली इस कहाने में दिखा देती है, और इस कहाने का अंतिम ततो उ और अत्याचारों का परदाफाश करने का प्रयास इस कहानी के मध्यम से हुआ है। चूत, अचूत की भावनाए कहानी के मध्यम से उद्रूत है। तथा सभी प्रकार के भेद भावों को मिटा कर एकता तथा मानत वाद की स्थापना करने का प्रधान उद्देश इस कहानिकार का दिखा देता है। दलीत तथा अच्छूत लोगों के दुख दर्द का परदाफाश करने का प्रयास इस काहनी में हुआ है, तथा उनकी मुक वेधना को वाणी देने का प्रयास काहनी की माध्यम से हुआ है। काहनी में सभी प्रकार के भेद भाव को मिटाने का उदेश इस काहने में दिखा देता है तथा मानवत वाद की स्तापना करने का उदेश भी इस काहने में दिखा देता है नमस्कार धन्यवाद